नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो स्वागत है आपका learn magic यूट्यूब चैनल पे। आज जो ट्रिक मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही जानी मानी ट्रिक है। इसको आपने किसी न किसी मेले में, कार्निवल में ज़रूर देखा होगा या वहाँ नहीं देखा होगा। अगर आप फिर से यूपी से हैं या दिल्ली से हैं तो रोड साइड में आपने कुछ लोगों को इस गेम को खेलते हुए देखा होगा। इस गेम में होता क्या है कि belt को ऐसे गोल गोल घुमाया जाता है, एक उसका लूप बनाया जाता है इस तरीके से। इसमें दो छेद होते हैं, देखिए एक छेद ये है और दूसरा छेद जो है वो ये है। और बोला जाता है कि किसी एक छेद में आपको उंगली डालनी है या एक पेन डालना है और फिर belt को खींचा जाएगा। और अगर आपकी उंगली ऐसे खींचने के बाद इसमें फंस गई तो आपने जो पैसे लगाए हैं वो डबल कर दिए जाएंगे। वहीं अगर आपकी उंगली नहीं फंसी और बाहर निकल गई तो आप अपने पैसे हार जाएंगे। तो ये जो ट्रिक है दोस्तों, फिर से ये एक जादू है और ये एक haath ki safai है। तो अगर आप जो हैं इसको खेल रहे हैं तो हमेशा जो जीत होगी वो जादूगर की होगी। हमेशा आपकी उंगली जो है इसके अंदर नहीं फंसेगी, चाहे आप किसी भी छेद में अपनी उंगली को डालें। तो ये ट्रिक देखिए, पहले मैं आपको करके दिखाता हूँ और फिर इसको मैं डिटेल में आपको समझाऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये ट्रिक कैसे खेली जाती है वो आपको बताता हूँ। आप कहीं मेले पे जाएंगे या फिर आप किसी रोड साइड में इस गेम को खेलते हुए देखेंगे, काफ़ी ज़्यादा भीड़ जमा होगी एक बंदे के सामने और वो जो बंदा है उसके पास एक belt होगी और सिंपल सा गेम होगा। वो बोलेगा इस belt को देखिए मैं घुमाऊंगा और घुमाने के बाद इसके अंदर जो है दो छेद बनेंगे। ये देखिए दो छेद इसमें बनेंगे, एक ये है और एक ये है। इनमें से किसी एक छेद में आपको अपनी उंगली को या एक पेन को फंसाना होगा और अगर आपने जिस छेद में फंसाया है मैं belt को खींचूंगा और अगर आपका पेन जो है यहाँ फंस गया, जैसे यहाँ पर भी फंसा हुआ है, तो आप जो भी पैसे लगाएंगे वो डबल हो जाएगा। तो आप जा रहे हैं रोड साइड से और ये गेम चल रहा है, आप देखते हैं कि जादूगर इसको घुमा रहा है अपने belt को और घुमाने के बाद जो है बोल रहा है लोगों से आकर के पैसा लगाने को। तो कोई आता है और सौ रुपये अपने लगाता है। उसके बाद वो पेन को फंसाता है और belt को खींचा जाता है और पेन फंस जाती है belt के अंदर, तो उसके सौ रुपये जो हैं वो दो सौ रुपये बन जाते हैं, उसके पैसे डबल हो जाते हैं। इसी तरीके से गेम चलता रहता है दोस्तों। आप बिल्कुल डिटेल में फॉलो कर रहे होते हैं और फिर आपको लगता है कि शायद आप भी जीत सकते हैं, तो आप क्या करते हैं, आप भी इस होल पे पैसे लगा देते हैं क्योंकि आप इसको फॉलो कर रहे हैं। लेकिन belt खींची जाती है और belt बाहर निकल जाती है और आप अपने पैसे हार जाते हैं। तो दोस्तों सीक्रेट यही है इसका कि आप चाहे किसी भी होल पे पैसा लगाएं, आप हार ही जाएंगे, आपका पेन कभी नहीं फंसेगा, लेकिन किसी दूसरे का फंसेगा क्योंकि वो जो इंसान है वो जादूगर के साथ मिला हुआ होता है। तो देखिए दोस्तों, अगर मान लीजिए आप स्टार्टिंग से करते हैं, देखिए ये मेरा होल है, मैं पहले ही पेन फंसा देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। पहले पेन फंसाने के बाद भी अगर मैं इसको घुमाऊं और घुमाते रहूं और इसके बाद अब यहीं पर मैं पेन रखे रहूँ और इसको खींचूं तो तब भी मेरा पेन बाहर निकल जाएगा। यही सीक्रेट है दोस्तों। देखिए दोबारा से करता हूँ, पेन पहले ही घुसा देता हूँ और घुमाता हूँ, और घुमाने के बाद अगर मैं इसको खींचूं फिर से तो पेन बाहर निकल जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि शायद दूसरे होल में मुझे फंसाना चाहिए, तो चलिए मैं फिर से इसको घुमाता हूँ। पेन देखिए मैंने पहले से ही होल के अंदर डाल दिया था, और डालने के बाद अब मैं क्या करता हूँ, ऐन वक्त में अपना होल जो है उसको चेंज कर देता हूँ, उसको मैं इस होल में डाल देता हूँ। तो अभी मैं खींचूंगा तो मेरा belt बाहर निकल जाएगा। तो आप कितनी भी कोशिश कर लें, आपका जो belt है वो बाहर निकल जाएगा। और यही मेन ट्रिक है कि कितनी भी कोशिश करने के बाद भी आप होल के अंदर अपनी पेन को नहीं फंसा पाएंगे। तो दोस्तों चलिए इसके सीक्रेट के पीछे चलते हैं कि कैसे ये ट्रिक खेली जाती है। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन भी बना आता है उसको भी प्रेस कर ले, ताकि मैं जब भी कोई ऐसी नई इंटरेस्टिंग सी magic trick डालूं तो आपको पता चल जाए। उसके अलावा दोस्तों इस वीडियो को अगर आपको ये पसंद आई तो ज़रूर लाइक करें, और अगर आपको पता चल गया है कि ये ट्रिक मैं कैसे कर रहा हूँ, ये ट्रिक कोई जादूगर कैसे करता है, तो ज़रूर इस वीडियो को पॉज करके नीचे कमेंट में जाके हमें बताएं कि आपको क्या लगता है कि ये ट्रिक कैसे करी जा रही है। तो चलिए दोस्तों अब हम सॉल्यूशन शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये ट्रिक आपको समझाने के लिए मैं एक दूसरी belt का इस्तेमाल करूंगा। ये belt एक तरफ से जो है भूरे रंग की है और दूसरी तरफ से ये लाल रंग की है। और मैं टू कलर की belt का इस्तेमाल इसलिए कर रहा हूं ताकि आप ज़्यादा आसानी से इस जादू को समझ पाएँ और उसके बाद इसको कर पाएँ। आप इसको करिएगा एक सेम कलर की belt पे ही, लेकिन समझने के लिए ये टू कलर की belt हम यूज़ करेंगे। तो देखिए दोस्तों, मेन इस जादू की जो ट्रिक है वो कहाँ पर है, वो इसको फोल्ड करने में नहीं है। फोल्ड करने में कोई भी ट्रिक का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है। इसकी जो मेन ट्रिक है दोस्तों वो है कि जब आप खींचते हैं, जब आप खींचते हैं इसको, तब किस तरीके से खींचते हैं। चलिए आपको डिटेल में मैं समझाता हूं। देखिए दोस्तों, मैंने इसको फोल्ड किया हुआ है, मैं इसको रोल कर रहा हूं, और जब आप इसको रोल करते हैं और एंड पे आप कुछ इस पोजीशन में पहुंचते हैं तो देखिए यहाँ पर दो लूप बनते हैं। एक लूप ये है, एक कोना ये है और दूसरा लूप ये है। इन दो में से किसी में पेन को रखा जाता है। अब देखिए इन दो लूप में एक बहुत बड़ा अंतर है। वो अंतर यह है कि देखिए ये जो लूप है इसका कलर अंदर से रेड है और जो ये लूप है इसका कलर अंदर से ब्राउन है। तो अब जो भी सामने वाला इंसान है वो जिस कलर के लूप में पेन रख रहा है उसके हिसाब से जादूगर जो है ये लूप को खींचता है और डिसाइड करता है कि पेन फंसेगी या नहीं फंसेगी। जैसे कि अगर उसको पेन नहीं फंसानी है तो उस केस में क्या होगा, मान लीजिए मैं ब्राउन वाले लूप में पेन रखता हूं तो जब वो खींचेगा इसको तो वो देखिए जब खींच रहा है तो ये देखिए अभी लाल को खींच रहा है, तो यानी कि अंदर की तरफ ब्राउन है, है ना। बाहर से लाल अगर खींच रहा है तो अंदर की तरफ ब्राउन है। तो अगर मैं ब्राउन को खींचूंगा तो और ब्राउन में ही मैंने पेन रखी हुई है तो ब्राउन फंस जाएगा, क्योंकि ब्राउन अंदर की तरफ है, देखिए, है ना। फिर से मैं इसको फोल्ड करता हूँ। तो अब अगर मैंने ब्राउन में पेन रख दी, देखिए ब्राउन में मैंने पेन रख दी और उसके बाद अगर मुझे इसे खींचना है और नहीं फंसाना है तो मैं क्या करूंगा, मैं ऐसे खींचूंगा कि बाहर की तरफ जो कलर है वो ब्राउन हो। और वो करने के लिए मुझे बस एक सिंपल सी ट्रिक करनी पड़ेगी। वो सिंपल सी ट्रिक क्या है कि जो पहली लेयर है belt की उसको पहले छोड़ना है एक राउंड, और वो अगर मैं छोड़ता हूं तो देखिए अब बाहर की तरफ ब्राउन आ गया है और रेड जो है अंदर चले गया है। तो अब अगर मैं खींचूंगा और मैंने ब्राउन के अंदर अपना पेन रखा हुआ था तो वो नहीं फंसेगा। तो बस दोस्तों यही सिंपल सी ट्रिक होती है। जो जादूगर होते हैं वो सिर्फ एक कलर की belt इस्तेमाल करते हैं और उनको जो है बिल्कुल अंदाज़ रहता है कि कौन सा लूप किस तरीके से नहीं खुलेगा और उस हिसाब से belt को खींचते हैं। लेकिन राज मेनली यही है, अगर मुझे किसी की belt को फंसाना है तो यहाँ पर आप देखिए जिस कलर पे मैंने पेन रखा हुआ है उसका अपोजिट कलर पे मेरे को खींचना होगा। यानी कि अगर मैंने रेड में पेन रखा हुआ है और मुझे फंसाना है तो मुझे ब्राउन को खींचना होगा, दोनों तरफ से ब्राउन होना चाहिए। लेकिन वहीं अगर मुझे रेड को नहीं फंसाना है तो मैं रेड पे पेन रखा तो मैं इसको घुमा करके रेड को जो है बाहर की तरफ ले आऊंगा और अब मैं खींचूंगा तो ये नहीं फंसेगा। तो दोस्तों ये वो बड़ी आसान सी ट्रिक है जिससे काफ़ी सारे लोग जो हैं बेवकूफ़ बनाते हैं और कई बार आपसे कई सारे पैसे भी लूट लेते हैं। तो अगर आपको ये ट्रिक होती हुई दिखे तो फिर से आप इस ट्रिक पे ना जाएं, ना खेलें, क्योंकि आप हंड्रेड परसेंट यहाँ हारेंगे। क्योंकि आप किसी भी होल पे अगर पेन रखें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप हमेशा हारेंगे, क्योंकि फ़र्क पड़ता है belt खींचने के तरीके से, ना कि किस होल को आप सेलेक्ट कर रहे हैं उस पर। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा। वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। चलिए फिर मिलते हैं।